दोस्तों, एक बार फिर आपका स्वागत है, अभिनंदन है आपके अपने YouTube channel RN Institute Allahabad में। दोस्तों, जैसा कि आपके सामने लिखा गया है d.el.ed first semester गणित, आप सभी को पता है मैं आपके सामने लगातार भैया गणित की प्रैक्टिस आपके लिए दे रहा हूं और वह भी डीएलएड प्रथम सेमेस्टर से संबंधित। ठीक है, आप मुझसे लगातार कमेंट कर रहे थे कि सर गणित का जो भी सिलेबस है आप उस सिलेबस को पूर्ण करिए, तो बिल्कुल मैं उसी के संदर्भ में मैं लगा हुआ हूं कि भैया आपका सिलेबस बहुत जल्द से जल्द कंप्लीट हो। तो चलिए देखिए, आज आपके सामने जो आपका चैप्टर रखा गया था, सेकंड चैप्टर की मैं चर्चा आपके सामने कर रहा हूं। मैंने एक आपके सामने दिया था भैया गुणा के एक बेसिक नियम के बारे में मैंने चर्चा किया हुआ था। अगर बात किया जाए तो यह जो चैप्टर मेरा होना चाहिए था वह भाग की संकल्पना होना चाहिए था, लेकिन मैंने उसे नहीं लिया क्योंकि दोस्त अगर बात किया जाए भाग की संकल्पना संकल्पना में तो आप सभी को भाग आता है और भाग के बारे में आप सभी पहले से भी परिचित हैं। ठीक है, अगर आपको दिक्कत होगी तो आप कमेंट कीजिएगा। मैंने उसे इसलिए छोड़ रखा है क्योंकि भाग एक बेसिक चीज़ होता है, भाग के बारे में आप पहले से परिचित हैं, भाग को आप पहले से ही जानते हैं। ठीक है, चलिए देखिए, अगर इसकी मैं बात करूं तो यह जो भी आज आपका क्वेश्चन यहाँ रखा गया है वह विगत डीएलएड के सेमेस्टर में पूछा गया प्रश्न है, मैंने कहीं बाहर से नहीं लिया है। अगर आप, आप बुक रखे होंगे तो भैया अगर आप बुक से देखेंगे तो सारे क्वेश्चंस आपके बुक से मिल, बिल्कुल मिलेंगे। ठीक है, चलिए मेरा पहला क्वेश्चन है। अगर इस क्वेश्चन की बात किया जाए तो यह सिंप्लीफिकेशन में रखा गया है। सिंप्लीफिकेशन को अगर आप नहीं समझें तो बिल्कुल आज यहाँ एकदम बेसिक से मैं आपको बताने का काम करूंगा। चलिए देखिए, यह पहला क्वेश्चन रखा गया था। अच्छा, इसके पहले आप जानिएगा, अगर कहीं भी सिंप्लीफिकेशन का कोई भी क्वेश्चन आपके सामने आ रहा है तो आप सबसे पहला काम कीजिएगा, सिंप्लीफिकेशन में कुछ कंडीशन होती है, उस कंडीशन को अगर आप फॉलो नहीं करते हैं तो आप अपने क्वेश्चन के लास्ट सिरे तक नहीं पहुंच पाएंगे, मतलब आंसर नहीं निकाल पाएंगे। कहने का मतलब यह है कि आप जरा सा ध्यान देंगे। देखिए, हम यह कह रहे हैं आपसे कि यहाँ आप देख रहे होंगे तमाम तरह के कोष्ठक लगे हैं, इसमें आप देख रहे होंगे। तो भैया सबसे पहले आपको कोष्ठक देखना होता है कि हम कौन सा कोष्ठक कैसे करेंगे, किस प्रकार से करेंगे। ठीक है, आप थोड़ा सा ध्यान देंगे। पहला कोष्ठक अगर इसे हम कहें तो दोस्त यह रेखा कोष्ठक होता है। ठीक है, रेखा कोष्ठक के बाद आता है छोटा कोष्ठक, और छोटा कोष्ठक के बाद आता, आता है मझला कोष्ठक, और लास्ट में आता है बड़ा कोष्ठक। ठीक है, यह भी इसी के तरह होता है, लेकिन यह इसकी डिजाइन कुछ अलग होती है। ठीक है, यह रेखा कोष्ठक है, यह मझला को, सॉरी, यह छोटा कोष्ठक है, यह मझला है और यह बड़ा कोष्ठक है। यानी कि नियम से अगर आप देखना चाहें तो बिल्कुल समझ सकते हैं कि पहले हम रेखा कोष्ठक को हल करते हैं। अगर सवाल में रेखा कोष्ठक दिया है, इसमें कहीं भी रेखा कोष्ठक का जिक्र नहीं किया गया है, मैं रेखा कोष्ठक को आपसे दूर रखता हूं। अगर इसमें देखा जाए तो यह आपका छोटा कोष्ठक है, बिल्कुल यहाँ देखिए छोटा कोष्ठक दिया गया है, और यह आपका मझला कोष्ठक है और यह आपका बड़ा कोष्ठक है। ठीक है, अक्सर देखा जाता है इन्हीं तीनों कोष्ठक से आपका सवाल आता है। और इसमें चिन्ह की बात है, इसमें तमाम तरह के देखिए यहाँ प्लस माइनस जोड़ घटाव गुणा भाग लगा है, तो इसे भी आप समझेंगे। मैं एकदम बेसिक तरीके से आपको समझाने का काम करता हूं भैया, मैं उतना ही आपको बताऊंगा जितना आपके सिलेबस में रखा गया है, ठीक है। अगर आप एक्स्ट्रा देखना चाहते हैं तो मेरी जो अदरवाइज क्लासें चलती हैं वहां से आप देखिएगा। जैसे हमने एलसीएम और एचसीएफ के बारे में आपसे बताया था दोस्त, एलसीएम और एचसीएफ के बारे में मैंने बहुत बड़े लेवल तक उसमें समझाने का काम किया और आपने नहीं देखा, मुझे यह पता है, ठीक है। चलिए देखिए, अभी से आप प्रैक्टिस बनाए रखिएगा, आगे आने वाले वक्त में आपका काम करेगा। इतना आपने देखा। अगर इसके हम चिन्ह की बात करें तो सबसे पहले आता है सिंप्लीफिकेशन में दोस्त, अगर देखा जाए एकदम बेसिक मैं आपको बता रहा हूं, उसमें हल होता है सबसे पहले भाग, ठीक है। भाग के बाद हल होता है गुणा, और गुणा के बाद जोड़, और लास्ट में घटाव हल होता है, ठीक है। इसके पहले का को जो घा, अगर आप और डीपली जाना चाहते हैं तो आप आगे मेरे साथ बने रहिएगा, सारी चीजों को मैं क्लियर करूंगा। लेकिन अभी आज के लिए सिर्फ इतना समझिए, पहले जो आपका हल होता है वह भाग हल होता है, उसके बाद गुणा हल होता है, उसके बाद जो है प्लस हल होता है, लास्ट में माइनस हमारा होता है। अब एक कंडीशन आती है कि अब आप कहेंगे कि जैसे पहले अगर भाग, अगर मान लीजिए हमने कहा कि पहले रेखा कोष्ठक हल होता है, मान लीजिए रेखा कोष्ठक आपके सवाल में नहीं दिया गया है तो आप क्या करेंगे, ठीक है। अगर आपके क्वेश्चन में रेखा कोष्ठक नहीं दिया गया है और पहले माइनस ही इसमें दे दिया गया है, जैसे सवाल इसमें तो फिलहाल नहीं है, अगर देखिए यहाँ है, हमने कहा कि पहले भाग हल होता है, हालांकि भाग इसमें नहीं है। देखिए एक चीज और जानिएगा, अगर भैया भाग नहीं है, ठीक है, अगर क्वेश्चन में भाग नहीं दिया गया है तो आप हल करेंगे गुणा को, अगर गुणा भी नहीं दिया गया है तो आप हल करेंगे प्लस को, और मान लीजिए दो तीन चिन्ह तो आपको दिए जाएंगे, लेकिन इतना आप जानिएगा, आप सीरियल से चलिएगा, अगर भाग नहीं दिया गया है तो आप गुणा से हल करना शुरू करेंगे, अगर गुणा नहीं दिया गया है बाकी सब चिन्ह दिए गए हैं तो पहले आप भाग करेंगे, उसके बाद इसको करेंगे, लास्ट में इसको करेंगे, ठीक है। कहने का मतलब यह है, जिस चिन्ह का अगर लोप किया जाता है, सबसे पहला नियम आपका होना चाहिए आप भाग से ही हल करेंगे। मान लीजिए अगर जोड़ नहीं दिया गया, बाकी चिन्ह दिए गए हैं, तो आप भाग करेंगे, गुणा करेंगे, गुणा करने के बाद लास्ट में आप माइनस कर देंगे, वही आपका आंसर हो जाएगा। कोई भी समस्या आपको इसमें नहीं होनी चाहिए, ठीक है। चलिए हम अब बात करते हैं, इतना आप समझ गए होंगे। अब आते हैं अपने क्वेश्चन पर। आप क्वेश्चन कैसे दिया जाता है, आपके सामने दिया भी गया है और आप देख देखिए हमारा पहला क्वेश्चन लिखा गया है। अच्छा, सबसे पहले इसे हम इरेज करते हैं। उम्मीद करते हैं कि इतनी बातें आपको समझ में आए होंगी। भैया कहीं कंफ्यूजन है तो आप कमेंट कीजिएगा, और उसके बाद अगर नहीं आ रहा है तो भी आप जैसे भी होगा आप बताइएगा, नेक्स्ट अगले लेक्चर में मैं उसे भी क्लियर करने का प्रयास करूंगा, ठीक है। देखिए पहला क्वेश्चन हमारा लिखा गया है चार बड़े ब्रैकेट में सत्रह प्लस मझले ब्रैकेट में दो प्लस पाँच, और फिर छोटा ब्रैकेट आता है, छोटे ब्रैकेट में चार माइनस दो, उसके बाद सीरियल से छोटा ब्रैकेट, मझला ब्रैकेट और बड़ा ब्रैकेट लगा है। दोस्त मैंने आपसे कहा था कि पहले आप किसे हल करेंगे, पहले रेखा कोष्ठक को, उसके बाद इसको, उसके बाद मझले कोष्ठक को और लास्ट में बड़े कोष्ठक को। यह सिंबल आप बने रहने दीजिए, ठीक है, आपको समझने के लिए काम आएगा। इतनी बातें आपको समझ में आ रही हैं। मैंने कहा आपसे कि सबसे पहले आप छोटे ब्रैकेट को हल करेंगे और पहला काम आप करेंगे भाग, और उसके बाद गुणा, उसके बाद प्लस, उसके बाद माइनस। इसे भी आप सिंबल को बने रहने दीजिए, आपके समझने के लिए बहुत अच्छा मेथड है ये, ठीक है। आप सारी चीजों को वैसे लिख दीजिए जैसे यहाँ लिखा गया है, आप उसे लिख दीजिए चार ब्रैकेट में सत्रह प्लस ब्रैकेट में दो धन पाँच। अब आप करिए, देखिए अब हमने कहा आपसे कि सबसे पहले अगर यह ब्रैकेट नहीं दिया गया है तो आप छोटे ब्रैकेट को हल करेंगे। दोस्त छोटा ब्रैकेट हमारा छोटे ब्रैकेट में रखा गया है चार प्लस दो, ठीक है, चार प्लस दो रखा गया है। जब हम इसे घटा देंगे तो दोस्त यहाँ दो प्राप्त होगा। और एक चीज जानिएगा, अगर कहीं ब्रैकेट के बाद, जैसे ब्रैकेट यहाँ लगा है और ब्रैकेट के पहले कोई चिन्ह का निशान नहीं होता है, तो जब आप ब्रैकेट को वहां खोलते हैं तो उसके पास गुणे का चिन्ह ऑलरेडी मौजूद होता है, ठीक है। तो दोस्त आप यहाँ गुणे का चिन्ह कर दीजिए, ठीक है। इतना आपने जब कर दिया तो आप आगे क्या करेंगे आप खुद समझ सकते हैं। मैंने आपसे कहा कि जब आपने ऐसा किया तो आगे क्या करेंगे। जब आपने यहाँ गुणे का चिन्ह लगाया, इसे आपने जब घटाया तो यहाँ ऑलरेडी दो प्राप्त होता है, ठीक है। जब यहाँ दो प्राप्त हुआ, दो प्राप्त हुआ, इसके बाद यह ब्रैकेट आप लगा, सॉरी, उसके बाद मझला ब्रैकेट लगाएंगे, उसके बाद बड़ा ब्रैकेट लगाएं, ठीक है। इतना आपने लगाया। मैंने कहा कि इसके बाद यह ब्रैकेट आपका सॉल्व होगा। जब यह ब्रैकेट सॉल्व होगा तो उसके बाद बात आती है गुणे की, ठीक है। जब उसके बाद जब हमारा दूसरा स्टेप आता है तो दूसरे स्टेप में भैया आता है हमारा गुणा, ठीक है। पहला स्टेप तो मैंने क्रॉस किया, पहले स्टेप में हमारा, हमारा जो है माइनस रखा गया था, माइनस को हम पहले करेंगे, भले से भैया यहाँ भाग हो उससे हमसे नहीं मतलब है, ठीक है। आप यहाँ करेंगे, जब आपके यहाँ सिंबल में भाग नहीं है तो हमारा भाग नहीं है तो हम भाग नहीं करेंगे। जब गुण यहाँ हमारा माइनस रखा गया था तो हम माइनस करेंगे, ठीक है। इतना आपको समझ में आया। आगे अब सारी चीजों को यहाँ आप लिख दीजिए, चार ब्रैकेट में सत्रह प्लस, अब आप कैसे करेंगे दोस्त, मैंने कहा है आपसे पहले आप गुणा करेंगे, ठीक है। पहले आप गुणा करेंगे, गुणा करने के बाद, गुणा करने के बाद जोड़ कर देंगे, ठीक है। ऐसा नहीं है कि पहले हम पाँच दो सात कर देंगे, सात दूनी चौदह करेंगे। अगर आप ऐसा करते हैं तो कहीं ना कहीं गलत करते हैं, ठीक है। आप स्टेप बाय स्टेप चलिए, पाँच दूनी दस करिए, पाँच दूनी दस करने के बाद आप इस दो को जोड़ दीजिए, पाँच दूनी दस दो बारह हो गया। अब यह ब्रैकेट तो हमारा खत्म हो गया, अब आता है ऑलरेडी यह ब्रैकेट, ठीक है। यह हमारा माइनस का चिन्ह, सॉरी प्लस का चिन्ह है। यहाँ आप लिख दीजिए चार। मैंने कहा है आपसे कि अगर कोई किसी जो है अंक के पास कोई आ, कोई सिंबल नहीं दिया होता, यानी कि भाग गुणा जोड़ घटाव का सिंबल नहीं दिया होता है, तो वहाँ ऑलरेडी जो मौजूद होता है भैया वह मौजूद होता है गुणे का चिन्ह। तो यह ब्रैकेट हमारा जब खुलेगा तो यहाँ गुणे का चिन्ह होगा और सत्रह बारह हमारा होता है उनतीस, ठीक है, सत्रह बारह उनतीस होता है। और चार गुणे उनतीस जब आप करेंगे तो हमारा कितना आएगा, खुद आप समझ सकते हैं, चार नवाई छत्तीस यानी कि एक सौ सोलह हमारा आंसर होगा, एक सौ सोलह, ठीक है, एक सौ सोलह हमारा आंसर हुआ। दोस्त आपको यह नहीं समझ में आया, यह 2015 का रिपीटेड क्वेश्चन है आपके सेमेस्टर में। अगर आपको दिक्कत होगी, समस्या होगी तो फिर से आप कमेंट कीजिएगा। मैं चलता हूं अपने अगले लेक्चर पर। देखिए हमारा दूसरा वाला कहता है, हमारा दूसरा क्वेश्चन कहता है ब्रैकेट में माइनस आठ फिर ब्रैकेट बंद, ठीक है, फिर ब्रैकेट में गुणे का सिंबल यहाँ लगा है प्लस पचहत्तर गुणे जीरो। दोस्त एक चीज आप जानते होंगे 2015 का क्वेश्चन है, इसके आगे लिखा गया है आप किसी भी संख्या में जब गुणा करते होंगे जीरो का, मैंने इसके पहले भी आपको बताया है कि अगर आप किसी संख्या में जीरो का गुणा करते हैं तो ऑलरेडी वहां जीरो आता है, ठीक है। यहाँ लास्ट में जीरो का गुणा हुआ है तो अगर आप समझना चाहें तो दोस्त इसका मान तो जीरो आएगा, लेकिन अब कैसे आएगा आपके मन में आ रहा होगा अब कैसे यह जीरो आया, तो बिल्कुल मैं उसी चीज को क्लियर करने का प्रयास कर रहा हूं। देखिए पहली चीज तो आप गुणा, मैंने कहा आपसे कि गुणे का चिन्ह यहाँ लगा है तो आप गुणा करेंगे, ठीक है। आप इनका गुणा कर दीजिए, यहाँ माइनस आठ लिख दीजिए, गुणे जब पचहत्तर का हम गुणा करते हैं जीरो में तो दोस्त यहाँ जीरो आता है, ठीक है। और जब जीरो का आठ में गुणा करते हैं तो फिर हमारा जीरो, सॉरी जीरो आता है। मैंने आपसे कहा यही कि अगर किसी भी संख्या में आप जीरो का गुणा करते हैं तो दोस्त उसके मान में कोई परिवर्तन नहीं होता, ओनली वन हमारा सिर्फ जीरो आता है, ठीक है। उम्मीद करते हैं कि इस बात को आपने समझा होगा। अच्छा अब इसे हम इरेज करते हैं। चलिए हमारा अगला क्वेश्चन कहता है 2016 का रिपीटेड क्वेश्चन है, आप इसे ध्यान से समझते हुए चलेंगे भैया, आपके काम की चीज है। देखिए तीसरा क्वेश्चन हमारा कहता है कि तेरह माइनस ब्रैकेट में आठ गुणे दो ब्रैकेट बंद फिर प्लस तीन, ठीक है। यह 2016 का दोस्त रिपीटेड क्वेश्चन है, आपके सेमेस्टर में पूछा गया था, प्रथम सेमेस्टर का रिपीटेड क्वेश्चन है, आप ध्यान से समझते हुए चलेंगे। आज यहाँ मैंने जितने भी क्वेश्चन लिए हैं वह आपके सेमेस्टर में पूछे गए हैं, आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। चलिए मैंने आपसे कहा है कि सबसे पहले आप करेंगे कौन सा कोष्ठक, पहले आप रेखा कोष्ठक, उसके बाद छोटा कोष्ठक, उसके बाद मझला, उसके बाद बड़ा कोष्ठक, ठीक है। इसे करेंगे भाग गुणे, उसके बाद प्लस माइनस, ठीक है। इतना आपने इस, इस प्रक्रिया से आपको गुजरनी पड़ेगी। चलिए बात आती है, यहाँ आपने तेरह लिखा, माइनस आठ दूनी सोलह, प्लस तीन, ठीक है, इतना आपने किया। भैया हमने आपसे कहा कि आपको सबसे पहले छोटा कोष्ठक हल करना है, मैंने छोटा कोष्ठक हल किया, आठ दूनी सोलह आया, ठीक है। इतना जब हमने किया, आप इस तेरह को यहाँ लिख दीजिए और माइनस का सिंबल आप लगा दीजिए, ठीक है। अब जरा सा आप सोचिए, यह तेरह हमारी ऋणात्मक संख्या है और यह धनात्मक संख्या है। जब हम ऋण में से धन को ऋण धन का गुणा हमारा होता है, आप इस चीज के बारे में समझ जाइएगा। ऋण और धन का गुणा जब हम करते हैं, ठीक है, ऋण गुणे धन का गुणा जब हम करते हैं तो दोस्त यहाँ हमारा क्या आता है, ऋण आता है, ठीक है। तो सोलह में से हम तीन को घटा देंगे, ठीक है, सोलह में से तीन को हम घटा देंगे तो यहाँ हमारा तेरह आएगा और लास्ट में तेरह में से तेरह जब हम घटाएंगे तो भैया हमारा जीरो आएगा, ठीक है। उम्मीद करते हैं कि इसे भी आपने समझा और अच्छे से समझे होंगे। चलिए हमारा क्वेश्चन आता है अगला, और इस क्वेश्चन के प्रकृति को आप समझिएगा। यह बीजगणितीय क्वेश्चन है और काफी अच्छा क्वेश्चन माना जाता है, ठीक है। चलिए हम बात करते हैं, इसे आपने समझा। चलिए हम आते हैं इस क्वेश्चन पर। दोस्त एक चीज आपके सामने दिख रहा होगा, क्या यह क्वेश्चन थ्री ए बी सी आप बोर्ड पर देख रहे होंगे, थ्री ए बी सी आपके सामने नजर आ रहा है और minus two A B square minus five A B C plus three A B square, यह 2016 का क्वेश्चन है, ठीक है, डीएलएड में पूछा गया था। चलिए अब हम बात करते हैं, जब इसे आप देख रहे हैं हमारा क्वेश्चन क्या कहता है। क्वेश्चन हमारा कहता है कि थ्री ए बी सी, ठीक है, यह क्वेश्चन हमारा है three A B C, three A B C, यहाँ देखिए फाइव ए बी सी है, ठीक है, थ्री ए बी सी में से जब हम फाइव ए बी सी घटाते हैं तो हमारा आता है पांच में से तीन घटाएंगे तो दो ए बी सी आता है, ठीक है। आप ध्यान देंगे फाइव ए बी सी में से जब हम थ्री ए बी सी घटाते हैं भैया तो हमारा आता है टू ए बी सी, ठीक है, इतना आ गया। अब आप क्या करेंगे, यहां आप लगाइए प्लस का सिंबल, ठीक है, यहां आपने प्लस का सिंबल लगाया, उसके बाद आप करेंगे देखिए टू ए बी स्क्वायर, ठीक है, two A B square minus हम करेंगे थ्री ए बी स्क्वायर, ठीक है। यहाँ जैसे सिंबल था हमारा, यहाँ भी सेम सिंबल है, आप खुद समझ सकते हैं कि यह जब माइनस और प्लस का गुणा हमारा माइनस होता है तो इसमें भी माइनस और प्लस का गुणा हमारा माइनस होगा। बीच की संख्याओं से हमें मतलब नहीं है, बीच की संख्या को मैं पहले ही घटा चुका हूं, ठीक है। जब हम करते हैं तो टू ए बी स्क्वायर में से हम थ्री ए बी स्क्वायर जब घटाते हैं, आप इधर से घटाइए, थ्री ए बी स्क्वायर में से टू ए बी स्क्वायर जब घटाते हैं भैया तो क्या आता है, आप कहेंगे ए बी स्क्वायर आता है, एक ए बी स्क्वायर आएगा, लेकिन उस एक का कोई मतलब नहीं होता है। आप सीधे सीधे लिखिएगा ए बी स्क्वायर, ठीक है, इतना आपने लिखा। अब आप क्या करेंगे, इसे आप जब हल करेंगे तो हल करने पर भैया आपका आएगा ए बी स्क्वायर, ठीक है, A B square minus two A B C, ठीक है, A B square, A B square minus two A B C आएगा, ठीक है, यही आपका लास्ट में आंसर बचता है। उम्मीद करते हैं कि इसे भी आपने समझा होगा, ठीक भैया। अच्छा, एक क्वेश्चन आपके सामने और मैं रखता हूं, उसे भी आप समझने का प्रयास करेंगे। दोस्त यह क्वेश्चन आया नहीं था बोर्ड पर, नहीं तो यहां भी लिख देता मैं। अच्छा, इस क्वेश्चन को मैं इरेज करता हूं, यह क्वेश्चन सरल है। चलिए देखिए, क्वेश्चन हमारा है कि बारह एक सॉरी एक सौ इक्कीस, एक सौ इक्कीस भागे एक सौ इक्कीस भागे फिर बड़े ब्रैकेट में सोलह माइनस, बड़े ब्रैकेट में सोलह माइनस, उसके बाद रखा गया है मझले ब्रैकेट में चौदह माइनस तीन गुणे तीन, मझले ब्रैकेट में चौदह माइनस तीन गुणे तीन, फिर ब्रैकेट बंद, उसके बाद आता है हमारा बड़ा ब्रैकेट, ठीक। देखिए आपके डीएलएड का क्वेश्चन है और यह क्वेश्चन भैया यह भी 2016 का रिपीटेड क्वेश्चन है, ठीक है, सॉरी 2016 का, कब का, 2016 का रिपीटेड क्वेश्चन है। मैंने आपसे कहा है भैया कि सबसे पहले आपका छोटा कोष्ठक हल होगा, उसके बाद मझला हल होगा, उसके बाद बड़ा हल होगा। अब इसको, इस क्वेश्चन में आप थोड़ा सा ध्यान देंगे अगर आपको समझ में आ रहा है तो। दोस्त इसमें ना जो है रेखा कोष्ठक दिया गया है और ना ही जो है छोटा कोष्ठक दिया गया है। अब शुरू कहाँ से किया गया है, मझले कोष्ठक से शुरू किया और बड़े कोष्ठक से ले जाके खत्म कर दिया, ठीक है। अब आप कैसे करेंगे, अच्छा प्रक्रिया आपको कहाँ से करनी है। अब आपके मन में आ रहा होगा यहाँ भाग है तो सबसे पहले मैं भाग करूंगा, लेकिन आप ऐसा मत कीजिएगा। हमारा नियम कहता है चाहे भाग हो चाहे गुणा हो चाहे जो हो, लेकिन सबसे पहले आपको कहाँ से शुरू करना है, छोटे कोष्ठक से। और छोटे कोष्ठक के पहले रेखा कोष्ठक है, शुरू तो रेखा कोष्ठक से करना होता है, लेकिन रेखा कोष्ठक दिया ही नहीं है तो हम शुरू करेंगे छोटे कोष्ठक से, ठीक है। छोटे कोष्ठक भी इसमें नहीं दिए गए, हम शुरू करेंगे मझले से। तो मझले कोष्ठक में आप पूरी प्रक्रिया को यहाँ लिख दीजिए, 121 भागे 16 माइनस, यहाँ आप करिए मझला ब्रैकेट चौदह माइनस तीन तरीका नौ, ठीक है। इसे आप छोटा मझला कोष्ठक फिर उसके बाद बड़ा कोष्ठक, इतना आपने लगाया, ठीक है। चौदह माइनस नौ हमने किया, हमने इसलिए किया कि भैया तीन तरीका नौ ऑलरेडी चौदह यहाँ है ही। अब फिर आप इस कोष्ठक को हल करते हैं तो क्या आएगा, जब चौदह में से हम नौ को घटाते हैं, जब चौदह में से नौ को घटाते हैं तो ऑलरेडी हमारा पाँच आता है। थोड़ा सा आप ध्यान देंगे, 121 भागे यहाँ आता है बड़ा कोष्ठक सोलह माइनस चौदह में से नौ गए हमारा पाँच आता है, और यहाँ आप कर दीजिए बड़ा कोष्ठक, ठीक है। अब 121 भागे अब इसे आप ब्रैकेट को जब खोलेंगे तो ऑलरेडी यहाँ भाग है ही, ग्यारह सॉरी सोलह में से हम पाँच घटाएंगे तो हमारा आएगा कितना, आप कहेंगे हमारा सोलह में से जब पाँच घटाएंगे तो भैया आएगा ग्यारह, ग्यारह पाँच सोलह, ठीक है, ग्यारह आएगा। अब इसी को आप भाग कर दीजिए, ग्यारह ग्रहियाँ हमारा होता है एक सौ ग्यारह ग्रहियाँ हमारा होता है एक सौ इक्कीस। लास्ट में हमारा आंसर कितना बचता है, आंसर हमारा आता है ग्यारह। उम्मीद करते हैं कि इतनी बातें आपको समझ में आई होगी। दोस्त कहीं आपको कंफ्यूजन है, कहीं दिक्कत है तो आप कमेंट कीजिएगा। नेक्स्ट आने वाले लेक्चर में सारी चीज़ों का संशोधन मैं आपको दे दूंगा, ठीक है। वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। थैंक्स, धन्यवाद।